हलो बचो कैसे हाल चले मेटा पढ़ाई सब मस चल लेगी बचो तो बेटा जरा मैं अपने घर से बाहर निकला हुआ था एक देले टिप की यहां आया था और बेटा मुझे कहीं जगे नहीं मिली यह थोड़ा सा घर पढ़ा हुआ था उन्हीं के घर के पास में थोड़ा सा यह यहां पर गंदगी है लेकिन कोई बात नहीं मैंने सोचा टाइम मैं नहीं खराब करूँगा और आपके लिए एक अच्छा वीडियो यहां से मैं बैट के बनाऊगा तो बचो क्या है यहां पर हम लोग कन्वर्जेंट आफ सीरीज के बारे में हम लोग पढ़ चुके थे उ आप देख रहे होंगे यहां पर काफी आसपास थोड़ी सी गंदगी है और आप देख रहे होंगे काफी यहां पर गंदगी पड़ी हुई है लेकिन क्या करो मजबूरी है बेटा तो मुझे थोड़ी सी जगह मिली मैंने का चलो मैं आप के लिए यहां पर एक अच्छा वी यह छोटा सा concept है बच्चों, बहुत से बच्चे कह रहे हैं सरे इसको पढ़ा दीजिए, तो मैं रो इसको पढ़ा देता हूं मैं, ठीके बच्चों, तो हम लोग बेटा पढ़ने वाले हैं क्या बोलो? rearrangement of series यह बेटा हम लोग आज यहाँ पर पढ़ेंगे अच्छा द्यान दीजे बच्चो इसको rearrangement की जगए पर हम de-arrangement भी कई बार कहते हैं एक ही बात है de-arrangement यह यहाँ पर बच्चो द्यान दखना इसको de-arrangement भी कहते है de-arrangement of series भी इसको हम लोग कहते है rearrangement यह de-arrangement of series भी बच्चो इसको हम लोग कहते हैं समझो बात को देखो बच्चो क्या होता है de-arrangement को पढ़ने से पहले मैं छोटे सी बात आपको एक बता दू हमें आपको बताना चाहता हूँ पहले grouping of series क्या होता है ये भी एक छोटा सा कॉंसेप्ट होता है जिक है grouping of series इसको पढ़ने के बाद ही हम लोग rearrangement को समझेंगे तो बच्चो छोटा सा एक concept है ये grouping of series देखो ध्यान दू grouping of series में बच्चो क्या होता है जरा बात को ध्यान से समझो जैसे की थोड़ा समय केमरे को set करता हूँ अब ठीक है तो बच्चो क्या होता है जैसे की मालो मेरे पास कोई series है माले जे मैंने एक series ले ली u1 प्लस u2 प्लस u3 प्लस u4 से लेकर के up to infinity तक मालो मैंने series ले ली इसको आप ऐसे लिख सकते है sigma of un और n वरावर 1 to infinity यह हमारी series हो गई अब आप जानते हैं कि series अगर convergent होती है तो इसका मतलब यह sum exist करता है यह मैंने समझा है था आपको कि अगर हमारी series convergent है तो इसका मतलब होता है उस series का infinite तक sum exist कर रहा है या उस series का infinite तक sum हम निकाल सकते हैं कब अगर series convergent है तो हम सबसे पहले grouping of series पढ़ रहा है उसके बाद मैं आपको rearrangement या derangement of series के बारे बच्चों समझाँगा समझो बात को जहां से देखो यसे grouping of series क्या कहता है कि अगर आप 2-2-3-3 term को मिला ले जैसे कि माल लिजे मैंने इन दो term को मिला दिया या इसके बाद मैंने इन तीन term को मिला दिया या उसके बाद मैंने चार term को मिला दिया और मिला मिला के नए term बना दिये जैसे कि माल लो मैंने इन दो term को आपस में plus कर दिया या minus कर दिया जैसा भी होगा और मालो ये K1 बन गया मालो इन तीन टम को मैंने आपस में प्लस कर दिया और ये K2 बन गया और ऐसे करके हमारे पास एक नई सीरीज आ गई मालो ये नई सीरीज क्या आ गई ये आ गई सिग्मा आफ के एन की नई सीरीज N बराबर 1 टू इंफिनिटी है ना तो हमने क्या किया grouping का मतलब दो या तीन टम को मिला करके एक निया टम लिख देना जैसे इन दोट को मिला करके मैंने एक निया टम के बन लिख दिया इन तीन को मिला कर मैंने निया टम के टू लिख दिया या आगे भी चार टम होंगे या दो होंगे जैसे भी हो उनको मिला करके मैं नहीं टर्म लिख दिया तो दो दो तिन तिन टर्म को मिला करके अगर मैं नहीं टर्म लिखते जाओंगा तो इसको कहते हैं grouping of series ये एक अलग concept है rearrangement एक अलग concept इसको मैं बताता हूँ अब को पहले grouping of series में क्या होता दो दो तिन तिन टर्म को मिला दिया देखो अब एक concept कहता है कि मान लीजिए अगर मेरे पास एक series है देखो नोट करके इसको लिखते हैं एक concept कहता है कि अगर मान लीजिए sigma of un n बरावर 1 to infinity ये मेरे पास एक series है कैसी series है ये series है mixed series mixed series का मतलब समझते हैं आप लोग mixed series का मतलब इसमें कुछ term plus हो सकते हैं कुछ minus हो सकते हैं एक होता है positive term series positive term series का मतलब इसमें सारे term plus होंगे ये mixed series है मतलब इसमें term plus भी हो सकते हैं minus भी हो सकते हैं सिर्फ plus सिर्फ minus दोनों भी हो सकते हैं यह एक मिश्ट आप की सीरीज है और माल लीजिए यह सीरीज जो है यह कनवरजेंट है यह सीरीज कैसी है कनवरजेंट है और यह कनवरज करती है S पे सीरीज के कनवरजेंट का मतलब यह सीरीज के मतलब यह हुआ तो ध्यान देना अगर हम इस सीरीज को grouping कर दें हैना अगर हम इस series को grouping कर दें तो grouping के बाद जो नई series मिलेगी बो भी convergent होगी और बो भी s पर ही converge करेगी हैना तो ये बात ध्यान लखना then series obtained then series obtained by grouping जीकिए series obtained by grouping of terms series obtained by grouping of terms also converges to s मलब grouping करने से convergent पर फरक नहीं पड़ता है ये बात जरा यहाँ पर समझना ध्यान से series को grouping कर दें मलब 2-2-3-3 term को मिला के नए term लिग दें तो उससे क्या होगा बचों कि convergent पर फरक नहीं पड़ेगा अगर ये series convergent है तो grouping के बाद जो series मिलेगी वो भी convergent रहेगी और s पर ही converge करेगी लेकिन ध्यान लखना इसका उल्टा ट्रू नहीं है इसका converge ट्रू नहीं है converge not true converge not true का मतलब ये हुआ कि जैसे मान लोग grouping वाली series अगर converge कर रही है तो ज़रूरी नहीं है कि main series converge करे इसका उल्टा true नहीं है मतलब अगर grouping वाली series अगर grouping वाली series converge कर रही है तो ज़रूरी नहीं है कि main series converge करे दो को जैसे for example अगर मैं एक series लेता हूँ sigma minus 1 की power n n बरावर 1 to infinity मालू मैं ये series लेता हूँ तो अब ये series में क्या होगा n को 1 लखोगे तो minus 1 2 लखोगे तो plus 1 फिर minus 1 फिर plus 1 फिर minus 1 फिर plus 1 फिर minus 1 फिर plus 1 ऐसे करके आएगी series अब मैं आपसे कहूँ कि क्या इस series के infinite term का sum निकल पायेगा तो नहीं निकल पायेगा क्यों योगी दोको बज़ेए हैं यहाँ पर इस series के infinite term का sum यहाँ पर क्यों निकलेगा क्योंकि problem यहाँ पर यह हो रही है कि अगर हम इसमें infinity तक जाना है हमको अब हमें अगर इसमें infinity तक जाना है तो हमको नहीं पता इसमें कितने term जाएगा अगर मालो even term हुए तो cancel हो के 0 हो जाएगा है ना दो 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 मिलके cancel हो के 0 करते हैं अगर even term हुए तो odd term हुए तो 0 नहीं होगा तो मतलब इस series का infinite तक sum possible नहीं है मतलब ये series not convergent है इस series के infinite तक का sum हम नहीं निकाल सकते मतलब ये series convergent नहीं है क्योंकि इसमें infinite का मतलब पता नहीं कि वो even है कि order लेकिन अगर हम इस series में दो कोई काम करें grouping करें जिसे minus 1 plus 1 को एक साथ ले ले फिर अगला minus 1 plus 1 को एक साथ ले लें तो क्या होगा सारे term zero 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 होते चले जाएंगे और ये एक zero की series बन जाएगी और zero की series क्या है convergent है क्योंकि उसका sum भी zero होगा जब सारे term zero होगा तो sum भी zero होगा मतलब grouping से जो series मिली वो convergent है grouping करके जो series मिली वो convergent है लेकिन जो main series है हमारी वो convergent नहीं है तो मतलब इसका ultra true नहीं है यानि अगर कोई series हाला grouping के बाद convergent हो गई तो main series के बारे में हम लोग कुछ नहीं कह सकते हैं अगर main series convergent है तो grouping के बाद जो series होगी वो भी convergent होगी या divergent भी कह सकते हैं यह बात ध्यान दो तो यह concept होता है grouping का अच्छा अब देखो हम लोग जरा समझें आखे लिए the arrangement क्या होता है तो बटा मजबूरी में जरा मैं यहाँ पर बैट के वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि जरा घर से बाहर निकला था relative के आया था जहां भी मिझे time मिलता है मैं बैटा वीडियो बनाने लग जाता हूँ आप पहले भी देख चुके इस सब चीजें है न तो यहाँ एक तूटा-फूटा घर है मतलब तूटा-फूटा तो नहीं घर तो साफ उतरा है साफ उतरा नहीं मतलब घर बना हुआ है लेकिन गंदगी जादा है तो यहाँ पर दोखो बचो the arrangement क्या होता जरा इसको हम लोग समझ लें गर्मी भी काफी है टीक है the arrangement top series क्या होता जरा इसको बिटा मैं आपको समझाता हूँ the arrangement top series का मतलब बिटा होता है term को आगे पीछे कर देना grouping नहीं term को आगे पीछे कर देना जैसे कि माल लो मेरे पास एक series है sigma un n बरावर 1 to infinity तो कोछ जितनी भी series है बिटा बो सब यहाँ पर हम infinite series ही लेते हैं क्योंकि series का मतलब ही infinite series है माल लो यह मेरे पास infinite तक जाने वाली series हम एक काम करें इसमें term को आगे पीछे कर दे मतलब पहले हम सारे odd वाले term ले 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 ऐसा करें फिर हम plus करके सारे even वाले term ले ले ऐसा करें तो यह क्या बच्चों हो गया यह हो गया rearrangement of series मतलब यह जो series है यह इस original series का rearrangement है यह ऐसा भी कह सकते हैं जैसे कि इसका rearrangement यह है और इसका rearrangement यह है दोनों ही बाते की जा सकती है बात ध्यान दो है ना इसका rearrangement यह हुआ मतलब term को आगे पीछे कर दीजे कुछ भी कर दीजे जैसे कि मालो मैंने मेरा मन किया मैं यह करता हूँ मैं दो-दो को छोण कर term लिखता हूँ u1 प्लेस u4 है ना प्लेस हो जाएगा u7 फिर में क्या करता हूँ दो-दो को छोण कर term लिखता हूँ u2 है ना and so on ऐसे करके हाँ term दो-दो बार नहीं आना चाहिए term सारे एक ही एक बार आने चाहिए तो मैं दो term को अगर हम आगे पीछे कर दें हाँ किसी को कहीं भी लिखें तो इसको कहा जाता है the arrangement of series ठीक है दोगो mathematical definition इसकी ये होती है इसकी mathematical definition दोगो मतलब यही है कि मालो sigma u n एक series है infinite तक है n बरावर 1 to infinite बरावर लिखने ही चरुवत नहीं है ये मालो मेरे पास एक series है है ना और एक ऐसी series है मालो sigma v m और यहाँ पर भी m बरावर क्या होगा 1 to infinity होगा बरावर लिखने ही चरुवत नहीं है जब भी series लिख रहा है हाँ ना तो मालो यह series हमारी 1 है और यह series हमारी 2 है तो series 2 series 2 is called rearrangement short में लिख रहे है rearrangement of series 1 if there exist one-one correspondence between these two series between between sorry between terms of terms of these two series मतलब one-one correspondence अगर इनके बीच में है मतलब one-one correspondence का मतलब यह हुआ कि जैसे मालो यह हमारी series है और यह दूसरी series है इसमें मालो term है for example u1 u2 u3 and so on इसमें term है v1 v2 v3 and so on तो माली जै first के corresponding इसका third term है second के corresponding माल्य जै हर term के corresponding इसका एक term है हर term के corresponding इसका एक term है तो इसको कहा जाता one-one correspondence है ला यह कुछ लोग ऐसा भी कहते है की one-one correspondence का मतलब होता है अब यह मेपिंग वन हॉन वन टू तो खुशिक है कि अकेले के पास जा रहा है तो वनों हो aspiring एक element एक के पास जा रहा है इसको one-one कहते हैं जब दो एक के पास जाते हैं तो इसको one-one नहीं कहते हैं उसको many-one कहते हैं यह बात आपको मालूम है single element single के पास जा रहा है तो इसको one-one कहते हैं जब दो element same के पास जाते हैं तो one-one नहीं होता उसको many-one कहते हैं दो सीरीज हैं, तो वो उन दो सीरीज को एक दूसरे का ध्यान लखना, सेकेंड को फर्स्ट का रियरेंजमेंट कहेंगे, और फर्स्ट को भी सेकेंड का रियरेंजमेंट कहेंगे, ये बात ध्यान लखना, तो दोनों एक दूसरे की री आरेंजमेंट होंगी अगर उनके टाम्स के बीच में एक one one correspondence होता है one one correspondence उनके टाम्स के बीच में होता है इस बात को जरा यहाँ पर समझो दे हमसे या दूसरे मलब words में ऐसा भी कह सकते हैं कि टाम्स को आप आगे पीछे कर दी जैसे एक सीरीज यह है यह मालो ओरिजिनल सीरीज है यू वाली और यह मालो वी वाली सीरीज है जैसे यह हमारा वी वन है यह वी टू है यह वी थी है ऐसे करके मैंने माल लिया ताम को मैंने आगे पीछे कर दिया जैसे इसको first term माल लिए v1 इसको माल लिए second term v2 इसको माल 3rd term v3 तो वो series को sigma vn लिख सकते हैं की बात है या sigma vm लिख सकते हैं की बात है m की value 1 से infinity तक जारी से कोई फरक नहीं पढ़ने वाला ध्यान लगों अच्छा अब दोको इसमें एक बात यहां पर important जड़ा समझो यहां पर भी हमारी कुछ theorem साती है दोको जैसे कुछ theorem से इसमें डिचलेट का नाम बहुत ज़्यादा आता है डिचलेट करके दोको बच्छों एक theorem होती है वो theorem कहती है कि अगर मालो sigma vn एक positive term की सीरीज है और वो s पर converge कर रही है तो उसका जो the arrangement बाली सीरीज होगी वो भी convergent होगी हाना मतलब देखो एक डिचलेट करके थियोरम होती है अगले पेच पर लिखता हूँ मैं यहापर जिंदगी की न तूटे लड़ी प्यार यहां गंदगी बेटा काफी पड़ी हुए नीचे पेपर देपर पड़े दिख रहे होंगे आपको इदा उदर के होता है ऐसा और यहाँ पर बेटा मैं बैट करके वीडियो बना रहा हूँ थोड़ा सा आपको दिखा दूँ फिर स वीडियो में किसी फंक्शन में आया हूँ है तो वहाँ पर शोर होता है बच्चे शोर कर रहे हैं तो क्या करें मजबूरी यह बीडियो बनाना पड़ता है आप टेंशन नहीं पालिए आपको समझ में सब कुछ आने वाला है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो बच्छों सारे वीडियो वहाँ जाके पढ़ लेना लिंक पे चीक है अलग बिटा प्लेलिस्ट है डिशलेट थेयरम दो को बच्छों क्या करती है डिशलेट थेयरम करती है कि माल लो सिग्मा ओफ यू न बरावर वन तो इंफिनिटी यह एक पॉजिटिव टम सीरीज है शरे टम पॉजिटिव सिरीज है एंड कनवर्जेश्ट्ू एस यह सीरीज स्पर सिरीज कर रही है तो क्या होगा इसका कोई भी अरेंज्मेंट एनी रि-एन्ज्मेंट न्यमल को ए मालू इसका रिएरेंज्मेंट यह बनता है मालो इसके रियरेंजमेंट से ये सिरीज बनती है तो एनी रियरेंजमेंट आलसो कनवर्ज़स टू एस माला इसका कोई भी रियरेंजमेंट की सिरीज लेंगे वो भी कनवर्ज होगा ध्यान लखना ये सिरीज पॉस्टिफ टर्म की सिरीज है है ना एक बात और ध्यान लग ना जैसे जो पॉस्ट्टिप टम की सीरीज होती है ना वो अबसुलूट कंवरजेंट इस अगर वो कंवरजेंट है तो बिसिकली वो अबसुलूट कंवरजेंट होती है क्योंकि जैसे Absolute Convergence में क्या होता है जैसे माल लो एक सीरीज है यह अपने पढ़ा है पहले सारी चीजें पढ़ चुके और फिर भी Revise कराता हूं माल लो एक सीरीज है और यह Convergent Convergent है माल लीजिए Convergent का मतलब इसके Infinite Time कसम निकल सकता है और माल लीजिए एक दूसरी सीरीज है जो इसके सारे टमपर माड लगा के बना दी गई तो अगर यह सीरीज भी Convergent होती है बच्चों के रोने की दिखो आवाज आ रही होंगी आपको चुटे मुटे बच्चे रोते रहते हैं सब तो अगर माल लो यह सीरीज Converge है और इस पर सब पर मौड लगा दिया गया हर टम पर और मौड लगाने के बाद एक सीरीज बना दी गई मतलब इसको ऐसे कह दे कि सिगमा ओफ मौड यू न बरावर बन टू इंफिनिटी ऐसे कह दे अगर माल लो यह भी Converge है तो फिर कहते हैं यह सीरीज Absolute Converge है मतलब अगर हम क्या करते हैं कि उस पर मौड लगा देते हैं किस पर अगर माल लो मैं क्या करता हूँ कि रे यार बहुत हवा चल लगी है अगर माल लो यह सीरीज है और उस पर मौड लगा दिया और वो Converge है तो इसको Absolute Converge है इसको हम लोग कहते हैं Absolute Converge है अगर माल लो यह सीरीज Converge है और उसका मौड लस वाली सीरीज challenging नहीं है तो उसको फिर हम Conditionally Converge है कहते हैं Conditionally Converge हैं का मतलब कि सीरीज तो Converge है लेकिन mod लगाने के बाद conversion नहीं है लेकिन अगर series गंश्रीस है और mod लगाने के बाद भी convergence तो उसको में कहते हैं absolute convergence यह बात देहां लगो इसको कहते हैं absolute convergent तो जैसे मानलों अगर कोई positive term की series है और वो convergent है तो क्या हुआ अगर उसके सारे term से पहले से पॉस्टिव हैं तो उसका मदलो कोई पॉस्टिव टम की सीरीज है और कंबरजेंट है तो इसका मतलब उस पर जब मॉड लगाएंगे तो मॉड लगाने के बाद जो सीरीज आएगी वह भी कंबरजेंट ही होगी तो दोखो इसका मतलब बच्चों यह हुआ कि पॉस्टिव टम सीरीज अगर कंबरजेंट है तो बिसिकली वह अबसुलूट कंबरजेंट हो जाएगी यह बात ध्यान लगना पॉस्टिव टम सीरीज कंबरजेंट है तो बिसिकली वह अबसुलूट कंबरजेंट हो जाएगी अब थोड़ा सा कुछ फाइदा मिलेगा तो मतलब मेरे पास जो सीरीज है बच्छो ध्यान दो वो क्या है पॉस्टिफ टम सीरीज है तो इसका मतलब वो अबसलूट कनबरजेंट होगी तो पॉस्टिफ टम सीरीज है और वो कनबरजेंट है तो थियोरम कहती है पॉस्टिफ सीरीज कनबरज़ेंट है तो उसका कोई भी जो रि अर्इंज्मेंट होगा वह भी कनबरजेंट होगा यह बहुत इंप्रॉटन थे दियूरम है यह बात ध्यान दो अच्छा अब दोको इसी थेओरं का यह स्ट इस्टेट्मेंट है इसी थेओरं का बच्छो जो सेकेंड़ स् सिरीज है, और यह मिक्स टम की सिरीज है, यह क्या है? मिक्स टम की सिरीज है? माल लो, सॉरी, मिक्स टम बाद में करेंगे, पहले सिंपल करते हैं, माल लो यह सिरीज है, और यह फिर से वही पॉजिटिव टम की सिरीज है, पॉजिटिव टम की सिरीज है, और डाइवरजेंट ह समझो जैसे यहाँ पर positive term की series थी और convergent थी तो इसका rearrangement भी convergent होगा ठीक है अच्छा मालो मेरे पास ये भी positive term की series है और divergent है तो कह रहे हैं कि इसका rearrangement भी divergent होगा then इसका जो rearrangement बनेगा मालो m बरावर 1 to infinity ये क्या बना ये बना इसका rearrangement ठीक है short में लिख रहा हूँ rearrangement तो ये भी क्या होगा divergent होगा समझो बात को देहां से तो अगर positive term series convergent है तो उसका rearrangement भी convergent होगा अगर positive term series divergent है तो उसका rearrangement भी divergent होगा ये दो बाते धानने को तीसरी बात दोखो बच्चों यहाँ पर एक और है वो कहता है कि अगर मालो sigma un है और अब मालो ये mix series है अब अभी तक हमने इन दोनों में positive term series की बात की थी यहाँ पर क्या है बच्चों ये mix series है ये क्या है mix series है mix series है मैं लग इसमें term positive negative दोनों है लेकिन ये absolute convergent है मनलब series तो mix है लेकिन ये mix series कैसी है बोलो absolute convergent है समझें थे मनलब ये series तो mix है लेकिन ये mix series कैसी है बच्चों absolute convergent है बस समझें तो ऐसे case में ध्यान लखना इसका जो rearrangement होगा वो भी absolute convergent होगा इसका जो रियांजमेंट होगा मालों यह इसका रियांजमेंट है ठीक है यह मालों इसका रियांजमेंट है तो भो भी absolute convergent होगा यह बात समझो महलब यह सीरीझ कैसी है mixed series और absolute convergent है तो इसका जो rearrangement होगा भो भी लिख सकते हो अपने आप से, if a given series is mix series and absolute convergent, then its rearrangement is also absolute convergent, मलब इसमें, यह मैं सुच असन ने definition नहीं लिखाई, तो बच्चों वाले काम हो गया, मैंने आपको समझा दिया, तो आप इसकी definition खुछ से लिख सकते, इसमें कुछ ऐसा नहीं है, ठीक है, यह बात यहाँ पर जड़ा, ध्यान से समझी है, और convergent of series, absolute convergent, यह मैं आपको detail से पढ़ाई चुका हूँ, series को कैसे convergent check करते हैं, इसके बहुत सारे result आपने पढ़ें, इस समय आपको detail से बहुत ज़दा पढ़ा चुका हूँ, तो इसमें कोई मौटलस भी convergent है, ठीक है, यह बात ध्यान दो, conditionally convergent का मतलब होता, series तो convergent है, लेकिन इसका modulus convergent नहीं है, समझे ना, यह बात ध्यान की है, इस अब example मैंने दी एक आपको पहले भी, अच्छा, एक बचरा और यहाँ पर बच्चों समझीए, इस page को हटा देते हैं, कहीं रख देते हैं, side में, कहां रखा जाए, chair और तो सब पिर अधर हो गई है, गंदगी बहुत हैं नीचे, जमीन पर रख नहीं सकते हैं, देखो, फॉर्थ में देखो, एक और theorem होती है, बच्चों, जिसको हम लोग दीमन थियोरम कहते हैं, तो एक और कुछ दिश्टर्ग हो जाते हैं, अब साफ आया होगा, जिसको हम लोग दीमन थियोरम कहते हैं, दीमन थियोरम क्या कहती है, कि माल लो एक मिक्स सीरीज है, एक मिक्स सीरीज है, और ये Mixed Series जो है Conditionally Convergent है ये Mixed Series कैसी है? Conditionally Convergent Conditionally Convergent का मतलब Series तो Convergent है लेकिन उसका Modulus Convergent नहीं है ठीक है? कुछ तुष्टाब हुआ टश कर देख अच्छी के ज़़ेगा Series तो Convergent है लेकिन उसका Modulus Convergent नहीं है तो मतलब Mixed Series है पॉस्टिव नेगेटिव दोनों टैप के टाम है सिरीज में Mixed Series का मतलब उससे पॉस्टिव नेगेटिव दोनों टाम है और Conditionally Convergent है मालो Series तो एक बात तो कोई IMPORTन समझो तो कहते हैं कि Then It's Rearrangement can be made Rearrangement can be made मतलब इसके Rearrangement बनाए जा सकते हैं इसके ऐसे Rearrangement बनाए जा सकते हैं Then It's Rearrangement can be made Which are Which are Number First Convergent Number Second Divergent Divergent to plus infinity or minus infinity Number Third Oscillate Oscillate Finite और Infinite तो को बहुत Important है कह रहे हैं कि Mix Series है Conditionally Convergent है Absolute नहीं नहीं तो कि अगर Series Absolutely Convergent हुई तो तो उसका कोई भी Rearrangement बनाओगे वो Absolute Convergent होगा पिछले थे औरम में पढ़ा हम लोगोंने हैना अगर Series Absolute Convergent हुई तो उसका कोई भी Rearrangement बनाओगे वो भी Absolute Convergent होगा अभी पिछले थे औरम में पढ़ा Rearrangement क्या कह रही है यह कह रहे है कि अगर Series Conditionally Convergent है तो उसके अलग-अलग Rearrangement बनाए जा सकते हैं मतलब मेरी मरजी पर है हम उसका एक ऐसा Rearrangement बना सकते हैं जो Convergent हो सकता है एक ऐसा भी Rearrangement बना सकते हैं जो कि Plus Infinite या Minus Infinite पर Divergent हो सकता है एक ऐसा Rearrangement बना सकते हैं जो कि Oscillate कर सकता है है ना तो अगर कोई Series Conditionally Convergent है Then its Rearrangement can be made मतलब इसके ऐसे Rearrangement बनाए जा सकते हैं जो Convergent हो या Divergent हो या Oscillate कर सकते हैं Infinite या Minus Infinite पर वो Oscillate कर सकते हैं तो ऐसे इसके हम लोग Rearrangement यहाँ पर बना सकते हैं इस बात को जड़ा बच्चों यहाँ पर ध्यान से समझेए फोन किसी का आ रहा है यार किसका फोन आ रहा है क्या करा जाए कोई बात नहीं दो को बच्चों यह मैंने आपको कुछ इसकी theorem बगारा पढ़ा दी है जो की बहुत जरूरी थी और इसमें जादा कुछ बिटा कोशन होते नहीं है क्योंकि इसमें कोशन जो है वो वही सव है जो आप पहले कर चुके हैं अबसलूट कंबजेंट डिवर्जेंट बगारा कोशन होते हैं ठीक है बच्चों तो इस वीडियों बटा इतना ही हम लोग अगले वीडियों मिलेंगे और कोशिच करूंगा अगला वीडियो में बोर्ट पर बनाऊंगा टेंशन नहीं पाना किसी का फोन आ रहा है इंपॉर्टेंट बटा वह जरूरी है जाना है फंक्शन शुरू हो गया बात करने ठीक है बच्चों चलिए बच्चों बाई बाई